पूरी शाजापुर जन्ता को मैं परणाम करता हूँ यहां आकर 40-42 साल पहले कि यह दाल बाटी यहां कि मश्रूर दाल बाटी मुझे याद आती है यहां आकर यह दाल बाटी याद आती है और अपनी जवानी भी याद आती है पर मैं यह मैं सोचेगा कि मैं बूरा हो गया हूँ रहुल जी, रहुल जी, जरह में चाहता हूँ, जिस प्रदेश में आपाई है, ये प्रदेश, ब्रस्टाचार में नंबर वन, सही बाद है? या सब बेठे हैं या तो ब्रष्टा चार के शिकार है या ब्रष्टा चार के गवा है सही बात है राहिल जी जिस प्रदेश में आप आए हैं ये बेरोजगारी में देश भर में नंबर वन है यह नव जवान जो यहाँ खरे हैं, यही नव जवान हमारे प्रदेश का निर्मान करेंगे भविश में, अगर इनका ही बविश अंदेरे में रहा तो कैसा देमान होगा भविश में? एक क्रार नाजवान मद्य प्रिदेश में बेरोजगार है ये नबर वन है बेरोजगारी में और मद्य प्रिदेश में सबसे बड़ी चुनोती आज हमारे ये नाजवानों का भविश्य है राहुल जी जिस प्रिदेश में आप आए हैं नमबर वन महिलाँ पर अत्याचार नमबर वन आदिवासियों पर अत्यार और ये तो अब चौपत प्रिदेश बन जा है चौपत हमारी रोजगार विवस्ता चौपत भरती विवस्ता चौपत किशी विवस्ता चौपत शिक्षा विवस्ता चौपत स्वास्त विवस्ता चौपत उद्योंक दंदे कहां कहां मैं पढ़ू पूरा प्रदेश ये चौपत प्रदेश है प्रदेश की तस्वीर आप सब के सामने हैं मैं तो आप सब को धन्यवाद देना चाहता हूं कि कताई चल रही है और इत्ती भारी संक्या में आप यहां उपस्ते थे हैं आपने हमें बल और शक्ति दी आप सब का बहुत बहुत धन्यवाद 18 साल से 18 साल से शिवराज सिंग्जी शिवराज सिंग्जी ने अपने प्रदेश को का गसीटा है यह बर्बाद प्रदेश जो आप सब के सामने हैं जा हर वर्ग परिशान है हमारा भटकता हुआ किसान भटकता हुआ किसान जो भीज और खाट के लिए भटकना पड़ा सही बा किसानों के सियात अन्यू sulphde कि हमारे बेरोजगार रहुजवान हमारा च्रोटा देय परी आफ यह प्रदेश्ट की तस्वीर हमारे सामने है और अब तो शिवराझ सिंग जी की new dignity गोश्णा रही हैं शिवराज सिंग की घोषना मशीन डबल स्पीट पर चल रही है इनका जूट की मशीन डबल स्पीट पर चल रही है यह आज आप सब के सामने तस्वीर है और यह यात्रा निकाल रहे हैं इनको तो रेट कार्ड की यातर निकालनी चाहिए 50 प्रतास प्रतिशत हर चीज में बश्टाचार बश्टाचार की विवस्था बनाई है पंचायच सुले के मंत्राले तक पचास एकर जमीन होए पैसे दो और नाम गरीबी रेखा में लिखवा लो सही बात है ये आज हालाथ है अपने प्रिदेश के तो मैं जब्लग नहीं कहना चाहता हूँ ये सब बाते आप सबके सामने हैं मैं इत्ता ही कहना चाहता हूँ भारतिये जनता पार्टी का समय आ गया है मद्द प्रदेश के मद्दाता उन्हें ते कर लिया है कि शिवराज सिंग जी को बड़े प्यार से रवाना करेंगे समय आ गया है इनके पास बचा क्या है अब भारतिये जनता पार्टी के पास केवल पुलिस पैसा और प्रशासन पद्याद रखिएगा कल के बाद परसों भी आता है सही बात है कल के बाद परसों भी आता है और मुझे पूरा विश्वास है कि यह चुनाव दो मैने में हमारे स सामने हैं यह केवल एक उमीदवार का चुनाव नहीं है केवल पार्टी का चुनाव नहीं है यह मद्यपदेश के बविश्य का चुनाव है और आप सब और मद्यपदेश के मद्दाता सच्चाई का साथ देंगे मद्यपदेश की तस्वीर अपने सामने रख लेजिए सच् और मद्धिपदेश का बविश्य सुरक्षित रखिए यह बारे सामने चुनौती है और मुझे इसका पूरा विश्वास है कि हमने जो 15 साल सिरकार चलाई आप गवा है आप गवा है जो हमारी सरकार चली हमने अपनी नीती और नियत का परिचे दिया हमने 27 लाग किसानों का करजा माफ किया और यहां अपने इस जिले में इस जिले में हमने 70,800 किसानों का करजा पहली केश्ट में माफ किया किया हमने 100 रुपाए 100 यूनिट बिजली दी दी अब पेंशन बढ़ाई हमने गवशाला बनाया कौन सा कौत बने किया था कौन सा गुणा बने किया कौन सी गल्दी बने करी यह सब आज आप सब के सामने है और मैं तो यही कहता हूं कि सौधे से इनों ने सरकार बनाई सौधे से सरकार बनाई मैं मुक्य मंत्री था मैं भी सौधा कर सकता था यह विदाएक आते थे मेरे पास इतने क्लोड रुपई मिल रहे हैं मैंने कहा कि मैं सौधे से कुर्शी में नहीं बैठूंगा मैं मद्यपदेश की पहचान सोदों से नहीं बख करने दूँगा कुर्सी जाती है जाए मैंने सोदा नहीं किया और हमारी सरकार गई आज मेरा अंत में आप से एक ही अपील है इन नवजवानों को देखता हूं मुझे बड़ी बेचेनी होती है आज इन नवजवानों को देखता हूं माताओं को और भेनों को देखता हूं जिन्होंने इतने प्यार से पाला पोसा है मुझे बड़ी परेशानी होती है आज यही इनका भविश हमें सुरक्षित रखना है अपने कृशी चेत्र में नई करांती लानी है हमने करजा माफ किया था पहली किष्ट में हमारी सरकार आईगी सब किसानों का करजा फिर से हम माफ करेंगे यह हमने करके दिखाया है और आगे भी हम करके दिखाएंगे पांच होस पार की बिजली मुष्ट में देंगे आपको बारा गंटे बिजली मिलेगी ताकि हमारा क्रिशी छेत मजबूत होए क्रिशी छेतर में ताकत होती है तो गाउ में किराने की दुकान भी चलती है नहीं तो किराने की दुकान भी नहीं चलेगी तो मैं आप सब को में फिर सी धन्य B Teams देना चाहता हूं आपने यह आकर राछ जी के लिए राछ जी के ऊपर आप लिए विश्वास रखा हमसब भरोसा कर रहे हैं राछ जी पर राछ जी पूरा प्रदेश रपर भरोसा कर रहा है और पूरा प्रदेश मुझे विश्वास है जो आप पर भरोसा कर रहा है ये भरोसा आपने जैसे दिखाया है अभी करनाड़क में दिखाया हिमाचल में दिखाया ये भरोसा आप पर है और मद्यप्रदेश की जनता भी आप पर भरोसा करेगी आप सब का बहुत बहुत धन्यवाद